रतीश ये बताईए कितनी बड़ी काम्याबी है, कितने सारे आस्पेक्ट हैं कानपूर हिंसा से जुड़े हुए हाजी वसी को लेकर के लेकिन नाकामी इस बावत थी कि एक महिने से हाजी वसी फरार था और हाजी वसी को कानपूर पुलिस पकड़ नहीं पा रही थी, लेकिन देर रात उसे लकनव से कानपूर की क्राइम ब्रांच ने गिरफतार कर लिया है और एक गुप्त इस्तान पर रखते हुए उससे इस बाद पे भी एहम हो जाती है क्योंकि हाजी वसी पर क्राउड फंđंडिंग का आरोफ है और क्राउड फंडिंग के आरोप पे मुक्तार बाबा लिया खार करके और मीटिंग्स पे तैय किया गया कि हिंसा कहा कहा कैसे किन किन चौराहों पर की जाएगी तीन जून को कानपूर में शेहर का महौल बिगाडने की बरपूर कोशिश की गई नई सड़क और परेड में जम कर भवाल हुआ पत्रबाजी हुई फाइरिंग हुई बंबाजी हुई और शेहर के महौल को बिगाड़ा गया तो उसके बाद तमाम सरकारी विभाग जागे और उसके बाद उन पर कारवाईया शुरू ही हाजी वसी से रिलेटेट जितने भी लोग थे उन पर कारवाईया शुरू ही और उसके बाद उनकी सीलिंग की और उनको तोड़ने की कारवाई बुल्डोजर गर जा कई ऐसी बिल्डिंग्स हैं, यह कहा जाता है कि हाजी वसी की शहर में 31 ऐसी बिल्डिंग्स हैं जो 100 करून रुपे से जादा की कीमत की हैं और यह अवाय तरीके से बनाई गई हैं कई बिल्लिंग्स में नक्षा ही पास नहीं कराया गया नेमों को दरकिनार रखा गया लेकिन गड़जूर इतना मजबूत है हाजी वसी का कि अब तक उस पर कोई कारवाई नहीं हुई तो रतीश जिस रसूख का इस्तवाल उसने किया है चाहे बिल्डिंग्स को कब जाने में या फिर क्राउड फंडिंग में और उसके नतीजे क्या है हमारे सामने हैं साल एक महीने के बाद ही सही यह काम्याबी हाथ लगी है क्राइम ब्रांच को अब देखना होगा कि किस तरीके से पूछताच में और खुलासे होते हैं परते खुलती है इस पर नजर रहेगी शुक्रिया रतीश जानकारी के लिए देखे हाजी वसी की गिरफतारी हो चुकी एबी पी गंगा खबर आपकी जवाब की